Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे डेली करंट अफेयर सेशन की, जो सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और फ्रंटियर IAS पर। आज की तारीख है 4 मार्च 2022। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं sscglpinnacle.com और baljeetdhaka.com। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर IAS और SSC CGL Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि ओंगुलिल ओरुवन वन अमंग you किस मुख्यमंत्री की आत्मकथा है, तो इसका सही जवाब था MK Stalin. और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं, तो इसका सही जवाब था प्रोफेसर दीपक धर। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए। भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2030 एजेंडा के रूप में अपनाए गए 17 SDG लक्ष्यों पर भारत का रैंक क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी 120। डिटेल्स देख लो। तो संयुक्त राष्ट्र के 192 सदस्य देशों द्वारा सतत विकास के लक्ष्यों को हासिल करने का एजेंडा 2030 अपनाने के बाद भारत इस सूची में पिछले साल के मुकाबले 3 पायदान फिसल कर 120वें स्थान पर पहुंच गया। पिछले साल भारत 117वें स्थान पर था। संयुक्त राष्ट्र ने 2015 में इस प्रस्ताव को अपनाया था, जिसकी ताजा रैंकिंग के मुताबिक भारत पाकिस्तान 129वीं रैंकिंग को छोड़कर सभी दक्षिण एशियाई देशों से पीछे है। भारत का कुल सतत विकास लक्ष्य का अंक 100 में से 66 है। यूटी कैटेगरी में टॉप किया है चंडीगढ़ ने, उसके बाद दिल्ली, पुडुचेरी और लक्षद्वीप दूसरे स्थान पर और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तीसरे स्थान पर है। पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा हाल ही में जारी की गई भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2022 के अनुसार देश की रैंकिंग में गिरावट की वजह मुख्य रूप से भूख, अच्छे स्वास्थ्य, खुशहाली, लैंगिक समानता की चुनौतियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the millennial yogi a modern day parable about reclaiming one's life नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number D Deepam Chatterjee. Details देख लो। तो भारतीय सेना के पूर्व कप्तान दीपम चैटर्जी ने the millennial yogi a modern day parable about reclaiming one's life नामक एक नई पुस्तक लिखी है। पुस्तक पेंगुइन रैंडम हाउस की एबरी प्रेस द्वारा प्रकाशित की गई है। पुस्तक जयशंकर प्रसाद या जय के बारे में बात करती है, जिसकी एक उद्यमी के रूप में अपनी यात्रा में एक अस्पष्ट अभी व्यापारिक वृद्धि यानी शेडी येट मर्क्यूरियल राइज हुई है और विनी एक रहस्यवादी साधु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भूमध्य सागर और काले सागर के बीच रूसी युद्धपोतों की आवाजाही को सीमित करने के लिए किस देश ने मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन को लागू करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी तुर्की। डिटेल्स देख लो।
तो तुर्की ने अपने दो रणनीतिक जल डमरू मध्य यानी स्ट्रैटेजिक स्ट्रेट्स के माध्यम से नौसैनिक मार्ग पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन को लागू करने का निर्णय लिया है, जो अपने भूमध्य सागर और काला सागर के बीच रूसी युद्धपोतों की आवाजाही को सीमित करने की अनुमति देगा। मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन तुर्की को रूसी युद्ध जहाजों को बॉस्पोरस और डार्डानेल स्ट्रेट्स के माध्यम से ब्लैक सी में प्रवेश करने पर प्रतिबंध लगाने की अनुमति देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नागरिक लेखा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number A 2 March. Details देख लो। तो 46वां नागरिक लेखा दिवस 2 मार्च 2022 को doctor Ambedkar international centre Janpath New Delhi में मनाया गया। वित्त मंत्री ने व्यापार करने में आसानी और डिजिटल इंडिया पारिस्थितिकी तंत्र के हिस्से के रूप में इलेक्ट्रॉनिक बिल यानी ई बिल प्रसंस्करण प्रणाली के रूप में एक प्रमुख ई गवर्नेंस पहल शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सरकार ने 2021-22 से डैश की अवधि के लिए अम्ब्रेला योजना relief and rehabilitation of migrants and repatriates को जारी रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 2025 से 26। डिटेल्स देख लो। तो भारत सरकार ने 2021-22 से 2025-26 की अवधि के लिए अम्ब्रेला योजना relief and rehabilitation of migrants and repatriates के तहत 7 मौजूदा उपयोजनाओं को जारी रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अम्ब्रेला स्कीम का टोटल आउटले है 1452 करोड़ रुपए। यह योजना उन प्रवासियों और प्रत्यावर्तियों को सक्षम बनाती है जो विस्थापन के कारण पीड़ित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वैज्ञानिकों ने किस देश में यिलान क्रेटर नामक दुनिया के सबसे बड़े इंपैक्ट क्रेटर की खोज की? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी चीन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिटेल्स देख लो। तो वैज्ञानिकों ने चीन में यिलान क्रेटर नामक दुनिया के सबसे बड़े इंपैक्ट क्रेटर की खोज की। पूर्वोत्तर चीन में एक अर्धचंद्राकार क्रेटर ने पिछले 1 लाख वर्षों में पृथ्वी पर सबसे बड़े इंपैक्ट क्रेटर के रूप में रिकॉर्ड बनाया है। 2020 से पहले चीन में अब तक खोजा गया एकमात्र अन्य प्रभाव क्रेटर जी युआन लियोनिंग में पाया गया था। रेडियो कार्बन डेटिंग के आधार पर यिलान क्रेटर लगभग 1.85 किलोमीटर की दूरी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कोनेरू हम्पी के बाद सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियन बनने वाली पहली किशोरी कौन बनी है? तो इसका सही जवाब है option number B Divya Deshmukh. Details देख लो। तो दिव्या देशमुख ने भुवनेश्वर में सीनियर राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता। कोनेरू हम्पी के बाद यह खिताब जीतने वाली वह पहली किशोरी बनी है। भारत के सर्वश्रेष्ठ महिला मास्टर कोनेरू हम्पी ने 2003 में 16 साल 7 महीने 20 दिन में खिताब जीता था। 16 साल 2 महीने 22 दिन में खिताब जीतकर दिव्या 1974 में टूर्नामेंट शुरू होने के बाद से यह खिताब जीतने वाली भारत की चौथी सबसे कम उम्र की खिलाड़ी बन गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दोस्मोचे उत्सव किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number C Ladakh. Details देख लो। तो 2 दिवसीय मठवासी उत्सव जिसे दोस्मोचे के नाम से जाना जाता है का समापन 1 मार्च को लेह लद्दाख में हुआ।
उत्सव की शुरुआत एक भव्य धार्मिक समारोह के साथ हुई, जिसमें मठ के भिक्षुओं और भक्तों ने भाग लिया। यह इस क्षेत्र में सबसे अधिक माना जाने वाला और लोकप्रिय प्रार्थना त्योहारों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विकास ठाकुर का संबंध किस खेल से है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, भारोत्तोलन। डिटेल्स देख लो। तो भारत ने सिंगापुर भारोत्तोलन अंतर्राष्ट्रीय 2022 में अपने अभियान का समापन 8 पदकों के साथ किया, जिसमें 6 स्वर्ण, 1 रजत और 1 कांस्य शामिल हैं। भारत के पास अब बर्मिंघम में होने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए कुल 12 वेट लिफ्टर्स ने क्वालिफाई किया। विकास ठाकुर और वेंकट राहुल रागला ने क्रमशः स्वर्ण और कांस्य पदक जीते। मीराबाई चानू ने अपने नए 55 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। लास्ट क्वेश्चन देखो इस सेशन के लिए, अमेरिकी सीनेट ने किस देश में अगले अमेरिकी राजदूत के रूप में डोनाल्ड आर्मिन ब्लोम की नियुक्ति की पुष्टि की है? तो इसका सही जवाब है option number A, Pakistan. Details देख लो। तो अमेरिकी सीनेट ने पाकिस्तान में अगले अमेरिकी राजदूत के रूप में डोनाल्ड आर्मिन ब्लोम की नियुक्ति की पुष्टि की है। ब्लोम वर्तमान में ट्यूनीशिया में अमेरिकी राजदूत हैं। उन्होंने काबुल, जेरूसलेम, कायरो, बगदाद और कुवैत में अमेरिकी राजनयिक मिशनों की सेवा की है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो state of India's environment report में इंडिया का रैंक है 120। The millennial Yogi, a modern day parable about reclaiming one's life book Deepam Chatterjee ने लिखी है। मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन को लागू किया है तुर्की ने। सिविल अकाउंट्स डे 2 March को मनाया जाता है। Relief and rehabilitation of migrants and repatriate scheme को 2021-22 से 2025-26 तक की अवधि के लिए मंजूरी मिल गई है। वर्ल्ड के largest impact crater Yilan crater की खोज चाइना में की गई है। सीनियर नेशनल चेस चैंपियन बन गई हैं दिव्या देशमुख। दोस्मोचे फेस्टिवल लद्दाख में मनाया जाता है। विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग से जुड़े हुए हैं और डोनाल्ड आर्मिन ब्लोम पाकिस्तान में नेक्स्ट यूएस एम्बेसडर बन गए हैं। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर the day की। आपका पहला क्वेश्चन है, कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के बजट के साथ 5 साल के लिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के कार्यान्वयन को मंजूरी दी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see you in my next session.